Hello students, good morning and welcome to class third. Today we read about Roman numerals. Roman numerals के सेवन सिंबल्स होते हैं। First I, V, X, L, C, D और एम। ये सेवन लेटर्स होते हैं, सेवन सिंबल्स होते हैं जिनसे Roman Numerals बनते हैं। आई यानी वन स्टिक अगर है तो उसका मतलब है वन, वी मतलब फाइव, एक्स मतलब टेन, एल मतलब फिफ्टी, सी मतलब हंड्रेड, डी मतलब फाइव हंड्रेड और एम मतलब होता है थाउजेंड। तो ये सेवन लेटर्स हमारे पास हैं। इन्हीं लेटर्स को हम रिपीट करके Roman Numerals बनाते हैं। कोई भी सिंबल तीन बार से ज़्यादा रिपीट नहीं करा जा सकता, ठीक है। अगर कोई भी सिंबल रिपीट होता है दो बार या तीन बार, उसका मतलब होता है उनका आपस में एडिशन होना। दूसरी बात, अगर ग्रेटर नंबर के लेफ्ट साइड में छोटा नंबर लिखा हुआ है उसका मतलब होता है सब्ट्रैक्शन करना, ठीक है। और ग्रेटर नंबर के राइट साइड में अगर छोटा नंबर लिखा है तो उसका मतलब होता है एडिशन करना। दो सिम दो स्मॉलर अगर न्यूमरल्स लिखे हुए हैं तो उनके बीच में जो नंबर लिखा होता है उसको सेपरेट करके और उसके प्लेस के आफ्टर लिखा जाता है। तो देखिए ये सेवन लेटर्स हैं, इन्हीं को यूज़ करके हम Roman Numerals बनाएंगे। तो आज की क्लास में हम करेंगे exercise 1.7 solve. Question number first, write the Roman numerals for the following. तो यहाँ से सॉल्यूशन हमारा स्टार्ट होता है। ये Hindu Arabic Numerals हैं, जो हमारी काउंटिंग नंबर्स होते हैं उनको बोलते हैं Hindu Arabic Numerals, और इनके आंसर्स हम राइट करेंगे Roman Numerals. तो सिक्स, सिक्स क्या होता है मैं आपको बता दूँ। सिक्स क्या होता है, फाइव प्लस वन होता है। तो फाइव का हमें सिंबल दे रखा होता है वी, ठीक है। अब फाइव में वन प्लस करेंगे यानी वन स्टिक हमने प्लस करी तो क्या बन गया, सिक्स। अब ये ग्रेटर है और स्मॉलर नंबर राइट साइड लिखा है तो प्लस होगा ना, तो इसलिए फाइव प्लस वन करना है तो हमने सिक्स बना दिया, ठीक है। ऐसे ही फोर्टीन कैसे बनेगा, टेन प्लस फोर, तो टेन कैसे लिखना है, सिंबल दे रखा है टेन का एक्स, और फोर का सिंबल क्या होता है, फोर होता है फाइव में से वन माइनस। ये फाइव हो गया ग्रेटर और ये वन हमने माइनस करना है तो इसको लेफ्ट साइड में अगर हम लिखते हैं तो वो माइनस हो जाएगा, तो ये बन गया फोर। तो टेन प्लस फोर फोर्टीन, ठीक है। ट्वेंटी थ्री, तो ten plus ten plus three, तो टेन लिखा हमने, ten ten x x two बार लिखा तो टेन हो गया, और थ्री लिखेंगे, one two three, three sticks show करी तो ट्वेंटी थ्री हो गया। Thirty four, ten plus ten plus ten plus four, ठीक है। तो टेन plus ten plus ten. Three बार टेन लिख सकते हैं, लेकिन थ्री से ज़्यादा बार नहीं लिख सकते, इसका ध्यान रखना। अब फोर फोर कैसे बनाना सिखाया था? फाइव बनाया, उसमें से वन माइनस करना है, लेफ़्ट साइड लिख देंगे तो माइनस हो जाएगा। तो ये हो गया थर्टी फोर, ठीक है। Then question number two, write the Hindu Arabic numerals for the following Roman numerals. हमें रोमन न्यूमरल दे रखा है, इसका Hindu Arabic बनाना है। ये कितना है? Five plus one stick two stick, तो फाइव सिक्स सेवन, कितना हो गया? सेवन। यहाँ पे टेन दे रखा है, उसके साथ टू स्टिक है, तो ten plus two twelve, ten plus ten plus ten, देखो यहाँ पे भी मैं लिख देती हूँ आपको, इजी हो जाएगा। Ten plus two, five plus two seven हो गया, टेन प्लस टू ट्वेल्व हो गया। यहाँ ten plus ten plus ten, three बार टेन आ रहा है ना, ये थ्री बार टेन लिखा, फिर फाइव लिखा, फिर टू लिखा, देखो फाइव फिर टू, तो कितने हो गए? थर्टी सेवन। कितना हुआ आंसर? थर्टी सेवन। यहाँ टेन और यहाँ फिफ्टी, तो फिफ्टी से पहले टेन लिखा है यानी माइनस करेंगे, तो फिफ्टी माइनस टेन, तो कितना हो गया? फोर्टी हमारा आंसर हो गया, ठीक है। यही हमारे आंसर से ये तो सिंबल्स हैं हमारे, जो सेवन सिंबल्स हम यूज़ करते हैं Roman Numerals में वो, ठीक है। और ज़ीरो का कोई Roman न्यूमरल सिंबल नहीं होता है, इसका ध्यान आपको रखना है, ठीक है। तो ये थे हमारे Roman numerals. Do practice of these and then do in your notebook. Thank you.